तीन बच कर 19 मिनिट पर मेरी स्क्रीन पे था डेड़ लाग का प्रॉफिट लेकिन तीन बीस पर में स्क्रीन पे क्या देखता हूँ साड़े अठरा लाग का लॉस और बहुत सारा करजा चड़ गया लोग मुझे कहने लगे कि ये शेर मार्केट वेर मार्केट छोड़ और कुछ ढंका काम कर जहां स्टेबिलिटी हो एक साल की तहारी के बाद मैं मार्केट में वापस आया और तब बैंक निफ्ती में वीकली ओप्शन शुरू ही हुए थे आज की तारिक में प्रोफिट करके मैंने अपनी ट्रेडिंग कैपिटल को 15 करोड तक पहुचा दिया है कैसे कोई इंसान सिर्फ स्क्रीन के सामने बैट कर एंड कुछ बटन दबा कर करोलो रुपे कमा सकता है ये बात मुझे 2012 में पता चली जब मैं हमने डाड की जूलरी ओपुस में बैटा था और डाड से मिलने एक अंकल आए वो अंकल उस समय बाकलेस के हेड ओफ ट्रेडिंग थे और बातों बातों में बता रहे थे कि उन्होंने इस साल कंपनी के ट्रेडिंग डेस के लिए 120 करोड रुपे का प्रॉफिट किया उस दिन मैंने डेसाइड किया कि मुझे भी एक ट्रेडरी बनना है मारकेट के बेसिक नॉलेज लेने के बाद मैं भी मारकेट में कूथ पड़ा और कहते हैं ना बिगनस लक तो मेरी लाइफ की सबसे पहली ट्रेड जजड़ डाइल में थी जजड़ डाइल में मैं शौट था जजड़ एक ही महिने में 40 टका गिर गिर गया एन एक ही ट्रेड में मुझे हुआ 75 लाक्स का प्रॉफिट, 23-24 की उमर में जब 45 लाग एक ही ट्रेड में बन गए, तो मुझे लगा अरे वाह, शेर माकेट तो काफी आसान है, लेकिन ये कहानी आप सबको अच्छी लगी, पर असली कहानी तो अब शुरू होती है, स्टॉक म की बात है, Thursday था, and August की मंतली एक्सपाइरी थी, लगबग तीन बजे हुए थे, एन मैं उस समय, options rating सीखा ही था, and time decay करके concept के बारे में जाना था, तो जजजडाइल उस समय 4.85 पर चल रहा था, तीन बजे, and मैंने जजडाइल की 500 की call option, जो लगबग 50 पैसे के आसपास थी, मेरे पास लगबग 50 लाग से जादा quantity थी, and मेरी analysis यह थी, कि अगर जजडाइल अगले 15 मिनट तक 500 के नीचे रहता है, तो मुझे 1.5 लाग का profit होगा, and मेरी analysis राइड भी हुई, and 3 बचकर 19 मिनट पर मेरी screen पे था 1.5 लाग का profit, लेकिन 3.20 पर में screen पे क्या देखता हूँ, 1.5 लाग का loss, एक मिनट में 20 लाग का loss, मुझे तो समझ में ही नहीं आए, यह क्या हुआ, और ऐसा हो भी कैसे सकता है, because judge deal तो 485 पर ही था, तो मुझे लगा, यह broker की कोई गलती है, उनसे कुछ M2M error हो गया है, तो मैंने 0-10 को email लिखा, कि I think आपके PNL में कुछ error है, प्ली उन्हों ने इसका explanation यह दिया, कि आपकी quantity intraday थी, तो 3.19 पे auto square off हो गई, पर आपकी quantity इतनी बड़ी थी, कि जब हमने auto square off किया, तो आपका जो square off था, 10 पैसे से average 7 रूपे तक square off हुआ, इसलिए आपको 20 लाग तक का loss हुआ, मैं तो यह reply देखकर, शौक में आ गया, उस दिन एक चीज समझ में आ गई, चाहे किसी भी trade पर कितना भी conviction क्यों ना हो, risk management is always important, एक ही trade में, जब इतना बड़ा loss होता है, तब अब right frame of mind में नहीं रहते हैं, खुद को doubt करते हो, अगली trade मानने से पहले हाथ कापते हैं, आपको समझ में नहीं आता है कि आप क्या कर रहे हो, आ आपको लगता है कि आपने trader बनके कोई गलती तो नहीं करती, ये सब thoughts माइन में आने लगे, समझ में नहीं आ रहा था, आगे क्या करूं, तो मैंने decide किया, कि ऐसे तो काम नहीं चलेगा, and I have to find a method to this madness, तो मैंने trading से एक साल का break लिया, and उस एक साल के दौरान में मैंने एक दो जमानी जी जो Bombay Stock Exchange में ही उनका office है, तीन दिन उनके office के बाहर गया, खड़ा रहा, and finally उनसे मुलाकात हुई, उनकी एक बात मुझे आज भी याद है, there are no losses in the stock market, only lessons learned, और Indian markets की जब बात होती है, तब एक नाम सब के जुबान पर आता है, the big bull, Mr. Rakej जुनुन वाला, and मैं उन जुरू कर दिया, लेकिन उनसे वहाँ मुलाकात नहीं हो पाई, फिर पता चला कि उनका office नरीमन पॉइंट पर है, तो मैं सीधा नरीमन पॉइंट उनके office पहुच गया, Rakej जी से जादा बात नहीं हुई, लेकिन उनके company के CEO उत्पलशेट जी से मुलाकात हुई, and एक एक sheet बनाई, and सभी गलतियों को document किया, risk management और trading psychology की किताबे पढने लग गया, share market का कहीं भी कोई भी workshop होता, या seminar होता, वहाँ attend करने में पहुच जाता था, daily 13-14 घंटे market के बारे में पढने लग गया, लोगों के बारे में पढने लग गया, जिन्होंने market में बहुत पैसा ब बैंक निफ्ती में weekly option शुरू ही हुए थे, मैंने options का काफी knowledge ले रखा था, and मुझे लगा ये चीज सही है, आपको सिर्फ एक थोड़ा view चाहिए, and risk को manage करना है, and हम हर अपते पैसा बना सकते है, तो अगले दो साल काफी अच्छे रहे, काफी अच्छा पैसा बना, trading में ब बहुत सारा करजा चड़ गया, लोग मुझे कहने लगे, कि ये share market, where market छोड़, और कुछ धंका काम कर, जहां stability हो, तो मैंने सोचा, मेरे पास share market के अलावा, कोई और skill भी नहीं है, तो मैं करू क्या, मुझे सिफ share market आता था, तो मैंने सोचा, इसको सिखाना शुरू करता हू तो मैं LinkedIn पर colleges से connect करने लग गया, काफी colleges को daily message करने लग गया, कि मैं एक finance का workshop करना चाता हूँ आपके college में, would you be interested, तो IIT Bombay ने agree किया, and मेरी life का first workshop मैंने IIT Bombay में किया, and जब मैं IIT Bombay में गया, तो it was a dream come true, क्योंकि मैं 3 साल quota में था for IIT JEE preparation in Bansal classes, and मेरी मम्मी का dream था कि मुझ लेकिन 3 साल की मेहनत के बाद भी मेरा IIT में selection नहीं हो पाया, मैं पढ़ाई से IIT IIM तो नहीं पहुच पाया, लेकिन markets की वज़े से IIT Bombay, IIT Delhi, IIM Bangalore, और काफी बड़े colleges में पहुच गया, जब मैंने IIT Bombay के pictures को LinkedIn पर upload किया, तो एक trading desk के CEO ने मुझे कहा, कि क्या आप ये training हम समझी, fake it till you make it, मैंने उन traders को conference show किया, कि मैं खुद भी एक बहुत बड़ा trader हूँ, ताकि वो मुझे सुने, और तब की बात है, और आज की बात है, अब मानोगे नहीं, मैं आज उस quantity से भी ज़ादा quantity trade करता हूँ, मैं daily visualize करने लग गया, कि IIM growing as a trader, बड़े बड़े लोग मैं अपनी family के साथ, जैसल मेर मेर में था, तब मुझे Twitter पर एक message आया, message था CNBC आवास के producer का, उन्होंने कहा कि मैंने आपकी talk कहीं तो सुनी है, would you be interested in media appearance, and जब TV पर पहली बार आया, तो relatives और family के calls, messages आने लगे, CNBC में आने के बाद, बाकी news channels भी मुझे बुलाने लगे, money control में feature किया, और बहुत सारे news articles मेरे बारे में आने लगे, मेरी journey के बारे में आने लगे, जो relatives पहले बोलते थे, कहां अपने बेटे को share market में डाल रहे हो, सटा है, आज वो ही relatives, parents को phone करके बोलते है, कि सौरब को बोलोगे क्या, कि मेरे बेटे को guide करे, कि आगे career में क्या करना ह मैं fortunate हूँ कि अब तक life ने मुझे काफी successful moments दिये, लेकिन मेरी life का सबसे proudest moment था, जब मैं zero-da के founder, नितिन कामत जी को मिला, उनके साथ बैट कर, markets के बारे में discuss करके, उनकी humility को देखकर, अंदर से एक inspiration मिली, कि यार, life में अब तक बहुत कुछ achieve करना बाकी है, आज की तारिक में profits करके, मैंने अपनी trading capital को 15 करोर तक पहुचा दिया है, trading ने मुझे life में बहुत कुछ दिया है, financial freedom दिया है, जब मन होता है, कई भी घूमने चले जाता हूँ, किसी को answerable नहीं हूँ, अगर कोई मुझे कहे कि मेरी trading journey के सबसे दो important lessons किया है, तो मैं कहूंगा, सबसे पहले भाव भगवान चे, इसका मतलब है, price is the only truth in the market, इसको एक example दे समझाता हूँ, जब demonetization हुआ था, 8 November 2016 को, सब टीवी पैनलिश कह रहे थे, अब तो इंडियन economy अगले एक साल तक struggle करेगी, लेकिन, 8 November 2016 को, निफ्टी का low लगबक 7000 के आसपास था, अगले एक साल में एक ही साल में, इतनी negative news होने के बावजूद भी, price तो कुछ और ही कह रही थी, इसलिए एक चीज़ जो राकेश जी भी हमेशा कहते थे, वदारे वदारे लेवानों, घटारे घटारे वेचवानों, इसका मतलब है, आपको price के साथ रहना है, as a trader, जो price कह रही है, उसी को follow कर होना है, चाहे stock कितना भी अच्छा हो या बुरा हो, price उपर है, तो stock अच्छा है, price नीचे है, तो stock बुरा है, lesson number two, मैंने अपने stock market के career में, Brexit देखा, surgical strike देखा, demonetization देखा, lower circuit देखा, upper circuit देखा, काफी कुछ देखा है, लेकिन, अगर मैं अब तक stock market में tick पाया हूँ, तो एक ही कारण है, risk management, ऐसा नहीं है कि नुकसान नहीं हुआ, काफी समय नुकसान भी हुआ, पर कभी भी इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ, कि अगले दिन आकर में trade नहीं कर पायूँ, ये एक guru मंतर हमेशा याद रखना, manage your risk at all times, जाते जाते एक चीज़ सभी को कहूँगा जब आखों में अर्मान लिया, जब मन्जिल को अपना मान लिया, तब मुश्किल क्या और आसान क्या, जो ठान लिया, बस ठान लिया क्योंकि आपने ये talk देखी है, इसका मतलब है कि आप अपने चीवन में सही skills के जलिए पैसा कमाना चाहते हैं, और successful मना चाहते हैं, चाहे compounding के concepts हो, या फिर stock analysis करना, या फिर investment के basic concepts को समझना, इन सब में आपकी मिनत करता है चोष्टॉक्स का चोष्टॉक्स English Speaking App, यहाँ पर आपको मिलती है बस लाइस प्रिजस, यहाँ पर आपको मिलती है खेर सारी exercises, और साथ में सबसे important आपको मिलती है कैसी community, जो आपको help करेगी finance related topics को बड़े आसान तरीके से समझने में तो तेर किस बात की अभी download करें चोष्टॉक्स English Speaking App और लीजिए अपनी financial freedom की तरफ पहला कदम